Hello everyone, welcome to OLExpert, means online learning with experts. और आज यहाँ पर हम लोग जो Animal Classification हम लोगों का टॉपिक चल रहा है, इस Animal Classification का ये थर्ड पार्ट है। जिन लोगों ने भी डिफरेंट क्वेश्चंस के लिए अभी तक Animal Classification के फर्स्ट और सेकंड पार्ट नहीं देखे हैं, वो सभी लोग जा करके प्लेलिस्ट में प्रीवियस वीडियोस को देख सकते हैं, क्योंकि इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके जितने भी डिफरेंट एग्जाम्स हैं उन सभी में आपको ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो सभी लोग जल्दी से सेशन के साथ जुड़ जाइए और अपनी प्रिपरेशन को एडवांस लेवल पर लेकर के चलिए। ठीक है, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो स्टेट लेवल हो चाहे वो सेंट्रल लेवल हो, सभी में आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चंस मिलेंगे। ठीक है, वेरी गुड इवनिंग बेटा, वेरी गुड इवनिंग निधि। ठीक है, सभी लोग जल्दी से आ जाइए और हाँ, रिस्पॉन्स सभी लोग करते रहिएगा। तो आइए देखते हैं कि आज का हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, यानी कि पहला प्रश्न है, वो हम लोगों से क्या कह रहा है। ठीक है बेटा, क्लियर। तो अब यहां पर हम लोग अगर बेटा फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है that is name the first vertebrate which possess amniotic egg, यानी कि उस प्रथम कशेरुकी जीव का नाम बताना है जिसके पास एमनियोटिक एग था, यानी कि एमनियोटिक अंडा था बेटा। ठीक है सर, पेट की क्लासेस क्यों नहीं हो रही हैं? बेटा देखिए, जो पीईटी का एग्जाम है आपका, इस पीईटी एग्जाम को यहाँ पर आपका शाम का ही यहीं पे इसी बैच में उड़ान बैच के साथ किया जाएगा, क्योंकि उसमें भी सिलेबस लगभग सेम है, उस पर ब-, चर्चा चल रही है और होपफुली कि वो अलग से चल जाएगा। ठीक है बेटा, क्लियर। तो यहाँ पर आपको वही सारे क्वेश्चंस मिल रहे हैं। देखो बेटा, जीएस की अगर बात करें तो जीएस सारे एग्जाम्स में सेम है, है ना बेटा? ठीक है, जीएस सारे एग्जाम्स में सेम है, तो यहाँ पर आप सभी लोग बहुत ही आसानी से प्रिपरेशन कर सकते हैं। ठीक है, थोड़ा सा टाइम शेड्यूल थोड़ा सा चेंज हुआ है, लेकिन वो भी आपको मिलेगा बेटा। ठीक है, clear. Ankit ji very good evening बेटा। ठीक है, ओके। तो यहाँ पर रिस्पॉन्स आने लगा है ए ऑप्शन यहाँ पर एवीज का। तो देखिए बेटा, सबसे पहली चीज हम लोग जानते हैं कि आखिर ये एमनियोटिक एग होते क्या है बेटा। एमनियोटिक एग में यहां पर क्या होता है कि ऑप्शन दिया हुआ है एम्फीबिया, एवीज, रेप्टाइल्स और मैमल्स। एमनियोटिक एग या amniotic portion amniotic membrane egg में पाई जाती है, जिससे कि जो फीटल है, जो बच्चा बन रहा है, वो बच्चा रेस्पिरेशन कर सके, यानी कि श्वसन की प्रक्रिया कर सके। ठीक है, तो ये एमनियोटिक मेम्ब्रेन डेवलप होती है एग सेल के अंदर ही बेटा। ठीक है, क्लियर। और साथ ही साथ यहां पर देखिए बेटा कि जो एमनियोटिक एग है, एमनियोटिक एग में रेस्पिरेशन के लिए मदद है और रेस्पिरेशन का प्रोसेस वहीं से होगा जब फीटल का डेवलपमेंट होगा, बच्चे का निर्माण होगा। और यहां पर वर्टिब्रेट्स की बात हो रही है, यानी कि पहले वर्टिब्रेट यानी कि कशेरुकी की बात हो रही है, तो इसके लिए जो राइट आंसर होगा बेटा दैट इज एम्फीबिया, यानी कि A is the right answer होगा, एवीज नहीं होगा। क्योंकि जब देखिए डेवलपमेंट शुरू हुआ, डेवलपमेंट शुरू होने के बाद सबसे पहले तो पीसीज बने थे यानी कि मत्स्य वर्ग, उनमें गिल्स पाया जाता है। फिर उसके बाद गिल्स के बाद बेटा सेकंड नंबर क्या हुआ, एम्फीबिया, क्लासिफिकेशन में बताया था एम्फीबिया यानी कि उभयचर जीवों का निर्माण हुआ। और उभयचर जब वो लैंड में है तो उनको रेस्पिरेशन के लिए भाई क्या चाहिए, ऑक्सीजन के लिए रिक्वायरमेंट होती है, और साथ ही साथ तभी वो सर्वाइव कर पाएंगे। तो उनके डेवलपमेंट में भी एग में एमनियोटिक मेम्ब्रेन का डेवलपमेंट हुआ। ठीक है बच्चा, नहीं बेटा, नहीं बेटा विपिन, यहां पर सी राइट आंसर नहीं होगा, रेप्टाइल्स नहीं होगा। रेप्टाइल से पहले एम्फीबिया बने, एम्फीबिया के बाद रेप्टाइल्स बने, रेप्टाइल्स के बाद एवीज बने, और फिर उसके बाद मैमल्स का नंबर आता है। तो यहां पर जो राइट आंसर होगा बेटा that is A is the correct answer. ठीक है, एम्फीबियंस में सबसे पहले देखने को मिलता है। अब यहां पर आप लोग देख भी सकते हैं बेटा, इमेज में से भी आप लोग क्लियर, बिल्कुल क्लियर हो सकता है। देखिए बेटा एग शेल है, एग शेल के अंदर हम लोग अगर देखें बेटा, अगर हम किसी भी पोर्शन या किसी भी, अ, एग को हम लोग कंसीडर करते हैं तो एग में आपका क्या होता है बेटा, जो फैट पोर्शन होता है, वह यॉल्क सैक होता है, वहीं पर फीटल का डेवलपमेंट होता है। फीटल के डेवलपमेंट के समय पर एमनियोटिक कैविटी का फॉर्मेशन होता है, और इस कैविटी के अंदर एमनियोटिक फ्लूइड होता है जो कि रेस्पिरेशन में मदद करता है। ठीक है, और एमनियोटिक कैविटी को बनाने के लिए एमनियन एग में डेवलप होता है जो कि एम्ब्रियो को कवर करके रखता है। और ये जो कैरेक्टर देखा गया ये सबसे पहले किसमें डेवलप हुआ था बेटा, तो ये एम्फीबियंस में हुआ था, यानी कि उभयचरों में हुआ था। ठीक है सर, बहुत दिन बाद, बिल्कुल काफी दिनों के बाद मुलाकात हो रही है, अच्छा लगा है आप आ गए हैं। और हाँ, प्रिपरेशन कभी भी नहीं रुकती है और हमेशा मेहनत करते रहिए और बढ़ते रहिए बेटा, ठीक है, ताकि आपका जो गोल है, जो आप लोगों ने लक्ष्य निर्धारित किया है, 100% आप उसको अचीव कर सकें। ठीक है बेटा, क्लियर। तो यहां पर ये क्लियर हो गया बेटा, एमनियोटिक एग किसमें सबसे पहले देखने को मिला, तो एम्फीबियंस में देखने को मिला है। ठीक है बेटा, बहुत बढ़िया। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, Which of the following is known as scavengers in the marine ecosystem? जो आपका मैराइन इकोसिस्टम क्या होता है बेटा, देखिए इकोसिस्टम अगर हम वाटर की बात करें तो वाटर में दो तरीके के इकोसिस्टम होते हैं। कौन-कौन से? एक तो होता है मैराइन इकोसिस्टम यानी कि समुद्री पारिस्थितिक तंत्र, और दूसरे को हम लोग क्या कहते हैं बेटा, एक्वेटिक इकोसिस्टम, ठीक है, क्या कहा जाता है? एक्वेटिक इकोसिस्टम इसको कहा जाता है। अब जो एक्वेटिक इकोसिस्टम है ये हमेशा किसके लिए टर्म यूज होता है बेटा? ये आपका फ्रेश वाटर यानी कि जो ताजे पानी है, ठीक है, ताजा पानी है, ताजे पानी के जो एनिमल्स हैं, इकोसिस्टम है, उसके लिए यूज किया जाता है। जबकि मैराइन इकोसिस्टम आपका हमेशा खारे पानी यानी कि समुद्र के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, खारे पानी के जीवों के लिए यूज किया जा रहा है। तो मैराइन इकोसिस्टम में जो स्केवेंजर्स हैं, अब देखिए दूसरा नाम क्या आ रहा है बेटा, स्केवेंजर्स। स्केवेंजर्स क्या करते हैं बेटा? जो भी वेस्ट मटेरियल एनिमल्स की बॉडी से निकलता है उसको कैरी करना और उसको ले जाने का काम किसका होता है? तो मैराइन इकोसिस्टम में आपका अगर देखें बेटा तो समुद्री पारिस्थितिक तंत्र में मैला ढोना यानी कि स्केवेंजर्स जो वेस्ट मटेरियल है उसको कैरी करने के लिए कौन काम करता है? ऑप्शंस हैं आपका लैम्प्रे है, हैग फिश है, स्कॉलियोडॉन है या आपका परसिट्स है। ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया। यहां पर रिस्पॉन्स आप लोगों का आ रहा है C option, okay, C option आ रहा है। और बाकी लोगों का क्या कहना है बेटा? देखिए स्केवेंजर्स की अगर हम लोग बात करें बेटा तो यहां पर ये जो स्केवेंजर है ये एक ऐसा एनिमल है जो कि फिश की कैटेगरी से तो बिलोंग करता है, लेकिन इसके पास एक तो आईज नहीं होती हैं और साथ ही साथ जो आपके ओशियंस हैं, सीज हैं, वहां पर ये उनके जो लोअर पोर्शन है यानी कि उनकी तलहटी है वहां पर गड्ढा खोद करके और वेस्ट मटेरियल को ही फीड करता है और उनको कैरी करके लेकर के जाता है। ठीक है, और ये काम किसका है बेटा? ये स्कॉलियोडॉन। स्कॉलियोडॉन तो बेटा एक डॉग फिश है, ठीक है, जो सी ऑप्शन आप लोग कह रहे हैं, स्कॉलियोडॉन जो है ये डॉग फिश को कहा जाता है और इसकी इनहेलिंग पावर जो होती है ये काफी ज्यादा होती है। ये 10,000 गैलन्स में पानी में वन ड्रॉप ऑफ वाटर को भी ये सेंस कर सकती है स्कॉलियोडॉन। ठीक है, लैबोरेटरीज में अगर ग्रेजुएशन में आप लोगों ने देखा होगा तो डिसेक्शन के लिए वहां पर स्कॉलियोडॉन भी मिलता है लोगों को। ठीक है, ओके, कोई बात नहीं बेटा। तो ये जो स्केवेंजर हैं समुद्री पारिस्थितिक तंत्र के, वो किसको कहा जाता है बेटा? हैग फिश को कहा जाता है। तो राइट आंसर यहां पर क्या होगा बेटा? B is the correct answer. Hag fish को स्केवेंजर्स के नाम से जानते हैं, जो हमारा एक्वेटिक इकोसिस्टम या मैराइन इकोसिस्टम है। ठीक है बेटा, क्लियर। और इसको आप लोग कभी भी, जैसे कि आप लोग इमेज में भी देख सकते हैं यहाँ पर, ये इसका शेप कुछ ऐसे रहता है और ये आपका ओशियन की तलहटी में ये क्या करती है, वेस्ट मटेरियल को फीड करती है, उनको कैरी करती है और साथ ही साथ होल्स का भी फॉर्मेशन करती है और वहां पर भी लेकर के जाती है। ठीक है, इसके वेंचर्स हैं।
ठीक है, क्लियर हुआ? तो ये हैग फिश इसका राइट आंसर है, यानी कि बी। ठीक है बच्चा, क्लियर? अब तो कंफ्यूजन नहीं होगा, अब तो स्किप नहीं करोगे ना। ठीक है, मूव करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, आइए देखते हैं। Prawns and butterfly belong to the same phylum, यानी कि जो प्रॉन है, प्रॉन किसको कहते हैं हम लोग? झींगे को कहते हैं, झींगा मछली जिसको हम लोग कॉमनली कह देते हैं। तो प्रॉन और बटरफ्लाई यानी कि तितलियां, ये सभी एक ही संघ से संबंध रखती हैं बेटा। ठीक है, क्लियर? एक ही संघ से संबंध रखती हैं because of the presence of, किसकी उपस्थिति के कारण? बायलैटरल सिमेट्री होती है, यानी कि इनमें द्विस्तरीय सममिति पाई जाती है शरीर में, ज्वाइंटेड लेग पाए जाते हैं, यानी कि जो पैर हैं उनमें संधियां पाई जाती हैं। ठीक है, एंटीने पाए जाते हैं या सेगमेंटेड बॉडी पाई जाती है। ठीक है बेटा, तो जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। अच्छा ठीक है, बिल्कुल पैरासाइट्स परजीवी होते हैं बिल्कुल, लेकिन यहां पर बेटा जो उस क्वेश्चन में है वो स्कैवेंजर्स की बात हो रही है, पैरासाइट्स की बात नहीं हो रही है, वो परजीवी नहीं है। ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया। तो यहां पर सभी लोगों का रिस्पॉन्स आना शुरू हो गया है बेटा। ठीक, बहुत बढ़िया। ज्वाइंटेड लेग, ओके ओके। देखो बेटा, अगर हम प्रॉन्स की बात करें यानी कि झींगा मछली की बात करें या बटरफ्लाइज की बात करें, तो ये दोनों ही किस फाइलम से बिलोंग करते हैं बेटा? तो ये आपका जो, जो जंग, जो संघ है यानी कि जंतु संघ है, वो है आपका ऑर्थोपोडा। और ऑर्थोपोड्स में क्या होता है बेटा, खास तौर पर देखा जाए तो बॉडी सेगमेंटेड भी होती है, एंटीने भी पाए जाते हैं, लेकिन इन दोनों को अगर एक साथ रखा गया है तो ये ज्वाइंटेड लेग की वजह से रखा गया है, यानी कि इनके पैरों में क्या होता है बेटा, संधियां उपस्थित होती हैं, ज्वाइंट्स प्रेजेंट होते हैं। जैसे हम लोगों के हाथ में अगर देखा जाए तो हमारी जो रिस्ट है यहां पर भी ज्वाइंट है, एल्बो में भी ज्वाइंट है और शोल्डर में भी ज्वाइंट है। वैसे ही इंसेक्ट्स में क्या होता है बेटा, ज्वाइंटेड लेग पाए जाते हैं। ठीक है, तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा बच्चा, राइट आंसर होगा बी। ठीक है, जैसे कि किसी भी इंसेक्ट को देखें तो जितने भी ऑर्थोपोड्स हैं इनके लेग्स को आप कंसीडर करो तो इन सभी में क्या है, डिफरेंट ज्वाइंट्स प्रेजेंट हैं और यही ज्वाइंट्स जो हैं इनके ज्वाइंटेड लेग का फॉर्मेशन करते हैं। और इसीलिए प्रॉन्स में भी अगर हम देखें या बटरफ्लाइज में भी देखें तो ज्वाइंटेड लेग के ही कारण इनको एक ही फाइलम में रखा गया है, यानी कि एक ही संघ में रखा गया है। क्लियर है बेटा? बिल्कुल, ऑर्थोपोडा। ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। मूव करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Cuttle fish belong to the phylum. Cuttle fish जो है ये किस संघ से संबंध रखती है? ठीक है, यहां पर इमेज में आप देख भी पा रहे होंगे कि ये कटल फिश है। ठीक है, कटल फिश किससे संबंध रखती है? इकाइनोडर्मेटा से रखती है, मोलस्का से रखती है, एनालिडा से रखती है या पिसीज से रखती है। ठीक है, तो किस फाइलम से यानी कि किस जंतु संघ से जो कटल फिश है ये संबंध रखती है या इस ये बिलोंग करती है। ठीक है, ऑर्थोपोडा बिगेस्ट ग्रुप है, बिल्कुल the largest animal phylum on earth is Arthropoda. क्यों? क्योंकि ऑर्थोपोडा में टोटल नंबर ऑफ स्पीसीज कितनी है? एट लाख सिक्सटी थ्री थाउजेंड, यानी कि आठ लाख तिरसठ हजार प्रजातियां प्रेजेंट हैं। किसमें बेटा? ऑर्थोपोडन्स में प्रेजेंट हैं। तो यहां पर जो राइट आंसर होगा यहां पर वो तो आपका क्या है, लार्जेस्ट एनिमल फाइलम हो गया। अब यहां पर कटल फिश किससे बिलोंग करती है बेटा? ओके, यहां पर रिस्पॉन्स आ रहा है बेटा डी, यानी कि पिसीज। ओके, क्योंकि यहां पर लिखा हुआ है क्या, यहां पर फिश लिखा हुआ है, इसलिए ना विपिन। ठीक, अच्छा पहले तो यहां पर आपका क्या था बेटा, डी था, अब आ गया बी। ओके ओके, देखो बेटा यहां पर कटल फिश के अगर शेप की बात करी जाए तो जैसे आप देखते हैं कि स्क्विड होता है, ठीक है, स्क्विड के अलावा हम लोग बात करें ऑक्टोपस है, ठीक है, या कटल फिश है, ये सभी हमेशा क्या करते हैं बेटा, ये सभी हमेशा शेल की खोज में रहते हैं अपने सुरक्षा के लिए, और ये शेल बने होते हैं कैल्शियम कार्बोनेट के। और जो आपके ये एनिमल्स हैं, कटल फिश है, या अगर हम लोग बात करें कि जो भी हमारे ऑक्टोपस हैं या स्क्विड हैं, ये सभी बिलोंग करते हैं, बिल्कुल सही बेटा, मोलस्कन से बिलोंग करते हैं। ठीक है, मोलस्का यानी कि कवचधारी जीव, जिसमें कि यूनियो भी आता है यानी कि घोंगा भी आता है, शीप भी आता है यानी कि पाइला भी आता है, ये सभी आपके इससे बिलोंग करते हैं। तो कटल फिश भी मोलस्कन से कैटेगरी में आती है। बिल्कुल सही बेटा, बहुत बढ़िया। मूव करते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, Which of the following has the largest brain in proportion to its body size? यानी कि निम्नलिखित में से किसका मस्तिष्क उसके शरीर के आकार के अनुपात में सबसे बड़ा होता है? ठीक है, यानी कि बॉडी साइज जो है उसके रिस्पेक्ट में, उसके अनुपात में किस जीव का मस्तिष्क सबसे बड़ा है, ब्रेन सबसे बड़ा है यहां पर। ठीक है, आंट का है, एलिफेंट का है, डॉल्फिन का है या ह्यूमन बीइंग का है। ठीक है, तो यहां पर आप लोगों को बताना है बेटा कि वो कौन सा ऐसा एनिमल है कि पूरे बॉडी साइज के रिस्पेक्ट में उसका ब्रेन क्या है बेटा, लार्जेस्ट ब्रेन प्रोपोर्शन है। ठीक है, जल्दी से रिस्पॉन्स करेंगे सभी लोग। ओके ओके, हाँ बेटा ऑक्टोपस भी मोलस्का से ही बिलोंग करता है। ठीक है, ओके, यहां पर सी ऑप्शन आना शुरू हो गया है, बहुत बढ़िया बेटा। ओके, डॉल्फिन, बिल्कुल बहुत बढ़िया, बिल्कुल अगर हम लोग देखें, बहुत बढ़िया बेटा। ठीक है, यहां पर अगर देखा जाए तो बॉडी के रिस्पेक्ट में, यानी कि शरीर के आधार पर, ठीक है, शरीर के साइज के आधार पर अगर देखा जाए तो इन सभी में कंपेयर कंपेयर करें तो जो डॉल्फिन्स हैं, डॉल्फिन का जो बॉडी शेप है उस शेप के कंपैरिजन में ब्रेन का जो रेशियो है वो सबसे ज्यादा होता है। और साथ ही साथ अगर हम लोग बात करें कि क्रेनियम कैपेसिटी की, यानी कि या ब्रेन की एक्टिविटी या ब्रेन के यूज की अगर बात करी जाए तो डॉल्फिन्स हम लोगों से कहीं ज्यादा बुद्धिमान होती हैं। क्यों? क्योंकि अपने ब्रेन की टोटल कैपेसिटी का ये कितना यूज करती हैं बेटा, 20%। ठीक है, कितना यूज करती हैं, 20% यूज करती हैं अपने ब्रेन के कंपैरिजन में। ठीक है बेटा, तो यहां पर जो राइट आंसर होगा दैट इज डॉल्फिन, यानी कि सी ऑप्शन। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। ठीक है, बहुत ही अच्छे, क्लियर। मूव करते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, bacilli are bacteria which are, यानी कि बैसिली जो बैक्टीरिया होते हैं वो कौन से बैक्टीरिया होते हैं, कॉमा शेप्ड बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है, कॉमा के आकार के, रॉड शेप्ड होते हैं, स्पाइरल शेप में होते हैं या स्फेरिकल शेप में होते हैं। ठीक है, जल्दी से रिस्पॉन्स करिए। सर बहुत अच्छे क्वेश्चन लेकर के आए हो आप। <laughs> बेटा ये जितने भी आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं इन सभी में ये सारे क्वेश्चन मिलेंगे और हाँ यहां पर पूरा प्रॉपर एक्सप्लेनेशन आपको मिलेगा। कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा कि इसके बाद जब आप अच्छे से इसको पढ़ेंगे, एक दो बार रिवाइज कर लेंगे और फिर उसके बाद जब कभी भी आप लोग एग्जाम में बैठोगे तो क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ठीक है, बस पूरे कंसंट्रेशन के साथ पढ़िए और एक्सप्लेनेशन जरूर सुनिए। ठीक है, ओके, यहां पर रिस्पॉन्स आ रहा है बेटा कॉमा शेप्ड। ओके बच्चा, ओके, बहुत बढ़िया। और बाकी लोगों का क्या रिस्पॉन्स है? ठीक है, बाकी लोगों का क्या रिस्पॉन्स है? बैसिलाई कॉमा शेप्ड। ओके बच्चा, ठीक। और बाकी लोगों का क्या कहना है? बाकी लोगों का क्या कहना है?
देखो बेटा, बैक्टीरियल क्लासिफिकेशन यानी कि अगर हम जीवाणुओं को वर्गीकृत करते हैं तो खास तौर पर उनको शेप यानी कि उनके शरीर की आकृति के आधार पर भी हम लोग इसको क्या करते हैं बेटा, हम लोग कैटेगराइज करते हैं। ठीक है, कैटेगराइज करते हैं। तो यहां पर अगर हम बात करें बेटा जो बैसिली होते हैं या बैसिलाई होते हैं, बैसिलाई खास तौर पर किनको कहा जाता है बेटा, ये उन बैक्टीरियाज को कहा जाता है जो आपके रॉड शेप्ड होते हैं। ठीक है, कैसे शेप के, जो रॉड शेप्ड होते हैं, रॉड के आकार के होते हैं, उनको हम लोग बैसिली बैक्टीरिया कहते हैं, ना कि बेटा कॉमा शेप्ड को। ठीक है, देखिए शेप के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो बैक्टीरिया को चार कैटेगरी में हम लोग डिवाइड करते हैं, चार तरीके से। कौन कौन से? एक तो हो गया हमारा बैसिली जो कि रॉड शेप्ड है। ठीक है बेटा, क्लियर। रॉड शेप्ड को क्या कहते हैं, बैसिली कहते हैं। ठीक, वहीं अगर हम कॉमा शेप्ड की बात करें, जो कि आप कह रहे हैं बेटा, कॉमा शेप्ड की अगर बात करी जाए तो कॉमा शेप्ड यानी कि इनका आकार कैसा होता है बेटा, कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं, इनको कहा जाता है विब्रियो। ठीक है, क्या कहा जाता है बेटा, इनको कहा जाता है विब्रियो। किनको? कॉमा शेप्ड बैक्टीरिया को। ठीक है, अब जो स्पाइरल शेप के होते हैं, ठीक है, स्पाइरल शेप जैसे आप लोग अपने नोट्स में पंचिंग करा करके कुछ इस तरीके से स्पाइरल चढ़वाते हैं, ठीक है, तो जो स्पाइरल शेप के होते हैं उनको कहा जाता है स्पाइरिला। ठीक है, क्या कहा जाता है उनको? स्पाइरिला कहा जाता है। ठीक है, तो स्पाइरिला जो है ये स्पाइरल शेप के होंगे। ठीक है, और वहीं जो आपके स्फेरिकल शेप के होते हैं इन बैक्टीरिया को क्या कहा जाता है बेटा? कॉकाई। ठीक है, क्या कहते हैं हम लोग? कॉकाई कहते हैं या कॉकस कहते हैं। ठीक है, कॉकाई या कॉकस किनको कहा जाता है? जो स्फेरिकल शेप के होते हैं। तो ये चार बेसिक कैटेगरीज हैं जिनमें कि हम लोग बैक्टीरिया को शेप के अकॉर्डिंग क्या करते हैं बेटा, डिवाइड करते हैं या बांटते हैं। ठीक है, तो कभी भी अगर पूछा जाए बेटा जो कॉमा शेप्ड बैक्टीरिया होंगे उनको क्या कहा जाएगा, तो विब्रियो कहा जाता है। रॉड शेप्ड को क्या कहा जाता है, तो बैसिलाई कहा जाता है। स्पाइरल शेप को क्या कहा जाता है, स्पाइरिला कहा जाता है। और जो स्फेरिकल शेप के होते हैं उनको कॉकाई या कॉकस कहते हैं। जैसे कि आप लोगों ने मोस्ट कॉमन सुना होगा डिप्लोकॉकस, ठीक है, क्लियर, स्टेफाइलोकॉकस, तो ये उनके स्फेरिकल शेप के अकॉर्डिंग है। और उसमें अगर दो हो गए, दो स्फेरिकल शेप उनके स्ट्रक्चर में, तो डिप्लो हो गया। स्टेफाइलो यानी कि लॉन्ग चेन लेकिन स्फेरिकल शेप में है। ठीक है, क्लियर। वही अगर हम लोग बात करें बेटा कि विब्रियो कॉमा शेप, जैसे कि कॉलरा का बैक्टीरिया है, विब्रियो कॉलरी हम लोग उसको कहते हैं, तो विब्रियो लगा हुआ है, वो किस शेप का है, कॉमा शेप का है। ठीक है, क्लियर? तो कॉमा शेप को विब्रियो कहा जाता है। क्लियर है ना बेटा? ठीक है, बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, बहुत बढ़िया। ठीक है, तो क्लियर हो गया होगा। तो यहां पर ये बैक्टीरियल क्लासिफिकेशन है उनके शेप के अकॉर्डिंग। ठीक है बच्चा, मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, why does the female mosquito suck bloods, यानी कि मादा मच्छर आखिर खून चूसती क्यों है, यानी कि क्यों खून चूसती है। ऑप्शन है फॉर स्प्रेडिंग मलेरिया, क्योंकि उसको मलेरिया फैलाना होता है इसलिए वो खून चूसती है। फॉर जनरेटिंग इन्फेक्शन, क्योंकि उसको संक्रमण फैलाना होता है इसलिए वो खून चूसती है। To save her own life, अपने जीवन को बचाने के लिए खून चूसती है। या टू रिप्रोड्यूस एग, या अंडे को देने के लिए या अंडे को जनने के लिए ये खून चूसती हैं। तो आप सभी लोगों को रिस्पॉन्स करना है बेटा कि आखिरकार मादा मच्छर खून चूसती ही क्यों है। ठीक है, क्लियर? तो जल्दी से बताइए कि क्यों मादा मच्छर खून चूसती है या खून चूसने का काम करती है। ओके ओके, देखिए बेटा, यहां पर अगर हम लोग बात करें फीमेल मॉस्किटो की, कभी भी आप देखिए फीमेल्स को नेक्स्ट जनरेशन की टेंशन ज्यादा रहती है। ठीक है, कि बच्चे अगर कोई भी हैं तो उनको नरिश भी करना है, उनको पोषण भी देना है, साथ ही साथ उनका डेवलपमेंट भी सही तरीके से हो, उनका विकास भी सही तरीके से हो, इन सब चीज़ों पर उनको काम करना पड़ता है, सारी चीज़ें देखनी पड़ती है। लेकिन अब अगर ये खून चूस रही हैं तो इनकी जो माउथ कैविटी होती है ये इस तरीके से डिज़ाइन की जाती है कि सलाइवा के साथ साथ ये पियर्सिंग कर सकें, यानी कि स्किन को छेद सकें। ठीक है, अब यहां पर हम लोग बात करें फॉर स्प्रेडिंग मलेरिया, मलेरिया को फैलाने के लिए तो ये बिल्कुल गलत होगा। ठीक है, क्योंकि मलेरिया तो एक पैरासाइट है कि उसके थ्रू होता है, कौन सा, प्लाज्मोडियम के थ्रू। ठीक है, क्लियर। अब इन्फेक्शन वो हो जाता है, लेकिन मेन क्या है कि सेव ओन लाइफ बिल्कुल नहीं, टू रिप्रोड्यूस एग। मॉस्किटो खास तौर पर ब्लड सकिंग इसलिए करता है फीमेल कि एग्स के जो अंडे होते हैं इनके ऊपर एक लेयरिंग हो जाए जो कि ब्लड में न्यूट्रिशन और प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं, और उसी की वजह से ये जो लेयरिंग हो जाती है, ये लेयर्स क्या करती हैं, जो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती हैं इनके एग को हैच होने में और साथ ही साथ लार्वाज को नरिश होने में, और फिर जब ये कंप्लीटली डेवलप हो जाते हैं तो ये फिर स्प्रेड होते हैं। तो मेन रीजन क्या है बेटा, टू रिप्रोड्यूस एग्स, यानी कि अंडे देने के लिए ये खास तौर पर खून चूसती हैं। ठीक है, बिल्कुल, बहुत बढ़िया। मूव करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, Animals of which phylum have jointed leg. अभी हम लोगों ने इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन सॉल्व किया है, तो सभी लोगों का रिस्पॉन्स आना चाहिए कि animals of which phylum have jointed leg, किस संघ के जंतुओं में पैर संयुक्त होते हैं। संयुक्त पैर यानी कि जोड़ी में अगर देखा जाए या उसमें जॉइंट्स, कई सारे जॉइंट्स प्रेजेंट हो, एक दो नहीं कई सारे जॉइंट्स प्रेजेंट हो, तो ऐसे एनिमल फाइलम को हम लोग कहते क्या हैं बेटा, ठीक है, किस एनिमल फाइलम को ज्वाइंटेड लेग, ठीक है, किस एनिमल फाइलम में ज्वाइंटेड लेग प्रेजेंट होते हैं बेटा, ठीक है। यहां पर मोलस्का है, निमेटोडा है, आर्थ्रोपोडा है या इकाइनोडर्मेटा है। इकाइनोडर्मेटा में कौन आता है? इकाइनोडर्मेटा में आता है बेटा स्टारफिश। क्या इसमें ज्वाइंटेड लेग प्रेजेंट होते हैं? तो बिल्कुल नहीं होते हैं, ठीक है। कल ही हम लोगों ने इसके संबंधित डिस्कशन किया था कि इनमें क्या होता है बेटा, स्टारफिश की अगर हम लोग बात करें तो वाटर वैस्कुलर सिस्टम इनमें प्रेजेंट होता है जो कि वाटर बैलेंस मेंटेन करता है इनकी बॉडी में, ठीक है, क्लियर। वहीं मोलस्कन्स की अगर बात करी जाए तो क्या ज्वाइंटेड लेग होते हैं? नहीं। अगर आप कभी भी देखिए किसी भी मोलस्का में, चाहे आप ऑक्टोपस को ले लो, यूनियो या पाइला को ले लो, तो क्या इनमें लेग्स होते हैं? बिल्कुल नहीं होते हैं, ठीक है। निमेटोडा जो कि पैरासाइट्स हैं, इनमें लेग का कोई मतलब ही नहीं है, लेकिन जो आर्थ्रोपोडन्स हैं इन्हीं में क्या होता है बेटा, ज्वाइंटेड लेग प्रेजेंट होते हैं जो कि इंसेक्ट हैं। बिल्कुल सही, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। एक मच्छर 200 से 301, बिल्कुल। इसीलिए बारिश के बाद या बारिश के समय पर आप देखिए तो जब भी कहीं किसी क्षेत्र में मलेरिया अगर फैलता है या डेंगू फैलता है तो जो आपका स्वास्थ्य विभाग है उसके थ्रू कहीं पर भी वाटर का क्या हो रहा है, वाटर लॉगिंग हो रही है, यानी कि जल का जमाव हो रहा है या पानी भरा हुआ है, तो वहां पर या तो मिट्टी के तेल का छिड़काव या इंसेक्टिसाइड का छिड़काव होता है ताकि वो लार्वाज क्या हो सकें, मर सकें और मच्छरों की स्प्रेडिंग कम हो सके। ठीक है बेटा, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, मूव करते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, आइए देखते हैं। Which is not an example of one sided symbiotic relationship, यानी कि इनमें से कौन सा एक, एक तरफ का सहजीवी यानी कि वन साइडेड सिम्बायोटिक रिलेशनशिप को नहीं दर्शाता है। ठीक है, कौन सा एक तरफा सहजीवी संबंध का उदाहरण नहीं है बेटा। ठीक है, और हमेशा कहा है कि अगर क्वेश्चन में कभी नॉट या नहीं शब्द आ जाए तो उसको जरूर आप लोग क्या कर ले बेटा, हाईलाइट कर लें। ठीक है, क्लियर। तो यहां पर है आपका कैटल, कैटल इगर्ट एंड कैटल, दूसरा है a hermit crab and an empty shells, ठीक है, दूसरा है a spider on a tree या टेप वर्म इन होस्ट स्टमक, ठीक है। तो इनमें से कौन बेटा आपका एक तरफा सहजीवी संबंध का उदाहरण नहीं है पूछ रहा है, ठीक है, सहजीवी का उदाहरण नहीं है। ओके ओके बेटा, बी ऑप्शन यानी कि hermit crab and empty shells. देखो बेटा जो हर्मिट क्रैब है, हर्मिट क्रैब खास तौर पर मोलस्कन्स में आते हैं, ठीक है, और ये हमेशा शेल की खोज में रहते हैं और शेल से इनको प्रोटेक्शन मिलता है और साथ ही साथ ये शेल को भी क्या करते हैं, उसको यूज करते हैं और उसका यूटिलाइजेशन करते हैं। तो ये आपका अगर देखा जाए तो ये उदाहरण है बेटा, ठीक है, ये सही है, ठीक है, ये आपका वन साइडेड आपका सिम्बायोटिक रिलेशनशिप को शो करता है। वन साइडेड भाई शेल है, शेल से सिर्फ इसको प्रोटेक्शन मिल रहा है, लेकिन सेल को क्या कोई फायदा है? नहीं, वन साइडेड, वन साइडेड की बात कर रहे हैं। और सिम्बायोटिक जो दो अलग-अलग जीव साथ में रहे, ठीक है, क्लियर। तो ये तो है। वहीं कैटल इगर्ड और कैटल्स की बात करें तो ये भी आपका वन साइडेड रिलेशनशिप है, ठीक है। वहीं a spider in a tree की अगर हम लोग बात करें, मकड़ी जो कि एक पेड़ में है, ये भी आपका वन साइडेड सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है। लेकिन इनमें से क्या नहीं है, ये पैरासिटिज्म में आ जाएगा। जो टेप वर्म है और होस्ट का स्टमक, ये सिम्बायोटिक का आपका एग्जाम्पल नहीं है, ये पैरासिटिज्म का एग्जाम्पल है। तो राइट आंसर यहां पर क्या होगा बेटा, राइट आंसर होगा डी। ये सभी तो आपके क्या हैं, ये तीनों आपके अलग हो गए, ये सभी एग्जाम्पल है सिम्बायोटिक के, लेकिन टेप वर्म का जो है ये एग्जाम्पल है पैरासिटिज्म का। तो यहां पर राइट आंसर आपका क्या होगा बच्चा, D is the correct answer, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा, D is the correct answer, ठीक है, क्लियर। मूव करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, long bone with air cavities and lungs with air sac are the feature of the class. यानी कि वायु गुहाओं वाली लंबी हड्डियां, मतलब हड्डियां क्या है बेटा, लंबी हैं और खोखली हैं, उनमें एयर कैविटीज प्रेजेंट है। दूसरा क्या है, वायु कोशों वाले फेफड़े, यानी कि उनके जो लंग्स हैं, लंग्स में एक्स्ट्रा क्या प्रेजेंट है बेटा, वायु कोश पर प्रेजेंट है, यानी कि एयर सैक्स प्रेजेंट है। ये किसकी कैरेक्टरिस्टिक हैं, यानी कि किसकी विशेषता को दर्शाते हैं, एम्फीबियन को दर्शाते हैं, मैमेलिया को दर्शाते हैं यानी कि स्तनधारी को, या उभयचर को, या सरीसृप को, या पक्षी को, यानी कि रेप्टाइल या एवीज। तो यहां पर आप सभी को बताना है बेटा कि हड्डियां वो भी खोखली, और साथ ही साथ फेफड़े जिनमें कि वायुकोश उपस्थित हो। तो इन सभी जीवों को अगर हम देखें बेटा तो ये किसके कैरेक्टरिस्टिक हैं, किसकी विशेषताओं को ये दर्शा रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट अगर हम लोग देखें बेटा कि एक ऐसा हमारा कॉर्डेट्स में है, यानी कि कशेरुकी जीवों में है, और ये कशेरुकी जीवों में देखा जाए तो शरीर को हल्का करने के लिए, भाई अगर अंदर वायु कोश है, वहां पर एयर फिल हो जाएगी तो वायु कोश की वजह से शरीर क्या होगा बेटा, हल्का हो जाएगा, और शरीर हल्का हो जाएगा तो ये आगे फ्लो भी करेगा, ठीक है। और शरीर हल्का होगा तो उड़ने में सहायता करेगा। और ये कैरेक्टरिस्टिक किसके होते हैं बेटा, एवीज यानी कि पक्षी वर्ग के होते हैं। अगर आप एवीज के लंग्स को यानी कि इनके फेफड़ों को कभी भी कंसीडर करिए तो इनके फेफड़ों में क्या होता है बेटा, इनके फेफड़ों में अलग से अगर देखिए तो यहां पर क्या प्रेजेंट होते हैं बेटा, कुछ वायुकोश प्रेजेंट होते हैं इस तरीके से, और इन वायुकोशों के कारण इनका जो शरीर है वो क्या हो जाता है बेटा, ये इसमें एयर फिल्ड हो जाती है और ये हल्के हो जाते हैं और आसानी से फ्लाई कर सकते हैं, ठीक है, आसानी से उड़ सकते हैं। साथ ही साथ इनमें क्या होता है बेटा, हड्डियां जो होती हैं वो हॉलो होती हैं, उनमें एयर कैविटीज होती हैं जो कि इनके भार को कम कर देती हैं। तो राइट आंसर क्या होगा बेटा, दैट इज एवीज यानी कि पक्षी वर्ग, ठीक, बिल्कुल बिल्कुल बेटा, बिल्कुल सही, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, आइए देखते हैं। Which one of the following is an egg laying mammal? निम्नलिखित में से कौन अंडे देने वाला स्तनधारी है या स्तनपायी है, यानी कि एग लेइंग मैमल की अगर हम लोग बात करें तो भाई जब डेवलपमेंट शुरू हुआ तो डेवलपमेंट शुरू हुआ तो पहले तो नॉन कॉर्डेट्स हुए थे, और नॉन कॉर्डेट्स में अगर हम किसी भी, हम लोग खास तौर पर प्लेटी हेलमेंथ यानी कि फ्लैट वर्म से देख लें, प्लेटी हेलमेंथ है, एस्के हेलमेंथ है, इकाइनोडर्म है, ऑर्थ्रोपोड है, मोलस्कन्स हैं, ये सभी क्या करते हैं, एग लेइंग करते हैं यानी कि अंडे देते हैं। वहीं अगर कॉर्डेट्स में अगर देखें तो पिसीज हैं, ठीक है, यानी कि मत्स्य वर्ग हैं, रेप्टाइल्स हैं, एवीज हैं, ठीक है, पक्षी वर्ग है, एम्फीबियंस हैं, ये सभी अंडे देते हैं। लेकिन इसके बाद सीधे बच्चे देने की प्रक्रिया तो शुरू हुई नहीं। यहां पर क्या हुआ बेटा, मैमल्स में भी कैटेगरी डिवाइड है, तो जो आपके प्रोटोथीरियंस हैं वो प्रोटोथीरियंस एग लेइंग मैमल यानी कि अंडे देने वाले स्तनधारियों में आते हैं। और यहां पर अगर देखा जाए तो कौन सा अंडे देने वाला स्तनपायी या स्तनधारी है यानी कि मैमल, मैंगूज है, ठीक है, मैंगूज किसको कहते हैं? नेवले को कहते हैं। ठीक है, प्लैटिपस है, व्हेल है या मोल है? ठीक है, क्लियर, जल्दी से बताइए। ओके, बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बिल्कुल बेटा, जो एग लेइंग मैमल है दैट इज प्लैटिपस, जिसको कि हम लोग डक बिल प्लैटिपस भी कहते हैं, यानी कि बत्तख चोंच प्लैटिपस भी इसको कहा जाता है। और ये क्या करता है बेटा, ये अंडे देने वाला स्तनधारी है, यानी कि ये एग लेइंग करता है, और साथ ही साथ इसमें मैमरी ग्लैंड तो प्रेजेंट है, यानी कि स्तन ग्रंथियां तो प्रेजेंट हैं, लेकिन ये कभी भी अपने बच्चों को मिल्क फीडिंग या ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करवा पाता। क्यों? क्योंकि इसमें निप्पल्स अब्सेंट होते हैं। ठीक है, मतलब मैमरी ग्लैंड तो है बट निप्पल्स नहीं है, निप्पल्स नहीं है तो बच्चे को कभी भी ये फीडिंग नहीं करवा पाएगा। ठीक है, तो यहां पर जो राइट आंसर है वो आपका कौन है? प्लैटिपस। ये कुछ ऐसे रहता है और खास तौर पर ये कहां पर रहता है? वाटर बॉडीज के आसपास रहता है या वाटर में रहता है। शिकार भी ये पानी में करता है, लेकिन अंडे देने वाला स्तनधारी है। ठीक है, क्लियर है? तो यहां पर जो राइट आंसर है वो आपका क्या होगा बेटा? दैट इज प्लैटिपस। और ये आपका कभी भी आप देखिए तो ये रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स नहीं है बेटा, मैमल है। ठीक है, क्लियर, कौन है? मैमल है। ठीक है बच्चा, क्लियर। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? Prokaryotes are included under the kingdom of. Prokaryotes को किस संघ के अंदर शामिल किया गया है? ठीक है, अगर हम लोग देखें बेटा तो यहां पर ऑप्शंस क्या दिया है? प्रोटेस्टा, प्लांटेई, फंगाई और मोनेरा। ठीक है, क्लियर। तो यहां पर तो फीड कैसे करते हैं अपने बच्चों? बेटा ये फीडिंग कभी नहीं करा पाते, ये ब्रेस्ट फीडिंग कभी नहीं करवा पाएंगे। इनमें क्या है? मैमरी ग्लैंड यानी कि ब्रेस्ट तो प्रेजेंट है बट निप्पल्स नहीं है। ये अपने बच्चों को एग लेइंग करके प्रोड्यूस करते हैं और उनको ये जो फूड मटेरियल ले करके आते हैं उन्हीं फूड मटेरियल को खिला करके इन बच्चों को बड़ा करते हैं। ठीक है, जैसे आप लोगों ने घोंसलों में बर्ड्स को देखा है, ये क्या करते हैं बेटा, ये जाकर के शिकार करके आए और जैसे ही घोंसले में आए तो चूजे क्या करते हैं बेटा, नहीं उनको खाना चाहिए, मुंह खोल देते हैं और वो सीधे फीड करा देते हैं। ठीक है, कुछ वैसे ही ये भी अपने बच्चों को क्या करते हैं, ये फूड फीड कराते हैं, लेकिन मिल्क फीडिंग कभी नहीं करा पाते। ठीक है, कभी भी मिल्क फीडिंग ये नहीं करा पाएंगे। क्लियर है ना? ठीक है, तो मिल्क फीडिंग नहीं होती या ब्रेस्ट फीडिंग नहीं होती, ये सिर्फ और सिर्फ क्या कराएंगे बेटा, ये सिर्फ और सिर्फ फूड से नरिश करते हैं। ठीक है, क्लियर, समझ में आया? तो यहां पर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैक्टीरिया जो है, यहां पर क्या है, प्रोकैरियोट्स किस किंगडम में है? तो यहां पर ये फाइव किंगडम सिस्टम का नाम दिया हुआ है। अब बेटा जो फाइव किंगडम सिस्टम है, यानी कि पांच jantu jagat की बात करें तो ये फाइव किंगडम सिस्टम किसने दिया था? तो आर एच व्हिटेकर ने दिया था। ठीक है, किसने दिया था? आर एच व्हिटेकर ने दिया था। अब यही अगर पूछ लिया जाए कि आर एच व्हिटेकर ने कब दिया था फाइव किंगडम सिस्टम, तो 1969 में दिया था। ठीक है, 1969 में दिया था क्लासिफिकेशन के लिए। अब यहां पर देखा जाए तो बेटा प्रोकैरियोट्स की बात हो रही है, यानी कि वो सेल्स जो कि क्या है, लीस्ट डेवलप्ड हैं, बहुत ही कम विकसित हैं। ठीक है, और यहां पर प्रोकैरियोट्स कौन है? प्रोकैरियोट्स की अगर हम लोग बात करें बेटा तो इसमें आते हैं बैक्टीरिया, आर्की बैक्टीरिया, या अगर हम बात करें साइनोबैक्टीरिया। साइनोबैक्टीरिया किनको कहते हैं हम लोग? साइनोबैक्टीरिया कहते हैं हम लोग ब्लू, जो ब्लू ग्रीन एल्गीज होते हैं, यानी कि नीले हरे शैवाल होते हैं, उनको साइनोबैक्टीरिया या फोटोबैक्टीरिया कहा जाता है। और ये सभी किसमें आते हैं बेटा? प्रोकैरियोट्स में आते हैं। क्यों? क्योंकि इनमें वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस नहीं होता है, बिल्कुल वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस नहीं होता। और इनको किसमें रखा गया है? तो इनको रखा गया है मोनेरा में। ठीक है, प्रोटेस्टा में किनको रखा गया है? प्रोटेस्टा में यूकैरियोटिक सेल आएंगी, जैसे कि आप, आपके प्रोटोजोन्स हैं, उनको किसमें रखा गया? प्रोटेस्टा में। प्लांटेई में प्लांट को और सभी फंगस को जो कि मल्टी सेलुलर होते हैं और यूकैरियोट्स होते हैं, उनको रखा गया फंगी में। तो यहां पर जो राइट आंसर है दैट इज मोनेरा। ठीक है, किसमें रखा गया है? मोनेरा में। ठीक है, बिल्कुल ब्लू ग्रीन एल्गी को ही फाइटोबैक्टीरिया भी कहा जाता है, साइनोबैक्टीरिया भी कहा जाता है, तो नाम से कभी भी कंफ्यूज मत होना। ठीक है, क्लियर, समझ में आया? बहुत बढ़िया। तो आज के सेशन का समापन बेटा यहीं पर करते हैं। उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों को क्लियर होगा। अगर कोई चीज नहीं समझ में आई है तो बिल्कुल पूछिए। एजोला, एजोला हाँ बिल्कुल भाई एल्गीज में है तो वो भी इसी में आएंगे। ठीक है, एजोला हो गया या स्पाइरुलिना हो गया, ये सभी इसी में आएंगे, बिल्कुल मोनेरा में आएंगे। ठीक, बहुत बढ़िया। तो क्लियर है सभी को? Okay, that's all for today. Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।
क्या आप भी SSC EXAM की तैयारी कर रहे हैं? क्या आपके भी SSC MTS, DELHI POLICE, HEAD CONSTABLE और SSC SELECTION POST के एग्जाम शेड्यूल्ड हैं, लेकिन तैयारी हो नहीं पा रही due to lack of study material, mock test and test series? तो अब चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब शाम सात बजे से रात नौ बजे तक आपको लाइव इंटरैक्टिव क्लासेस के साथ मिलेगा free study material, mock test and test series. तो देर किस बात की है, अभी सब्सक्राइब करें olexpert को।
क्या आप भी SSC EXAM की तैयारी कर रहे हैं? क्या आपके भी SSC MTS, Delhi police, head constable और एसएस।